हेलो फ्रेंड्स वेलकम तु मापास की चन आज की हमारी रेशिपी बहुत ही जिम्पल है और इसे बनाना बहुत ही आसान है और बच्चों की बहुत ही फेवरेट रेसिपी है आज हम भनाने वाले हैं चीजिक गारलिक ब्रेडिक बनाने के लिए यहाँ सबसे पहले हमें बटर और गार्लिक का मिक्चर तायर करना है इसलिए मैंने आप पचास से साथ ग्राम बटर लिया है बटर मैंने आप रूम टेंपरेचर पे लिया है अगर आप फ्रोजन बटर लेते तो वह ब्रेड पे स्प्रेड नहीं हो पाएगा इसलिए बटर को हमें रूम टेंपरेचर पे ही लेना है अब हम इसमें डाल देंगे गार्लिक यहाँ पर मैंने गार्लिक का इस्तेमल थोड़ा ज्यादा किया है लेकिन आप इसमें नमक का इस्तेमल हम नहीं करने वाले अब हम इसमें डालेंगे थोड़े से चिली फ्लेक्स, चिली फ्लेक्स भी आप आपके इसाप से एड़ेस्ट कर सकते हैं, आपको कितना दिखापन चाहिए, उसी साप से, इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है, आप चाहे तो इसमें और ही गानों भी डाल सकते हैं, या अब मैंने नहीं डाला है अब हम उपर से इस पर बारीक कटा हुआ हरा देने हम इस पर डाल देंगे यह अगर आपके बच्छों को नहीं पसंदे तो आप मत डालिए यह देखिए अब हमारा मिक्चर दायर हो चुका है अब हम इसकी ब्रेड पर कोटिंग कर लेते हैं आप चा अब हम इसे थोड़ा सा और आट्रेक्टिव लूग देते हैं बच्चों को यह बहुत पसंद आएगा हम रेड को अलग अलग शिप्स में कट कर लेंगे यहाँ पर मैंने इस प्रकार के शिप्स लिए है अब हम ब्रेड को कट कर लेते हैं इसे बच्चों को खाने में बहुत मज़ा आएगा बहुत ही बड़िया इसका लुकाता है यह देखिए यह जो बचा हुआ ब्रेड है इसे भी हम वेस नहीं जाने देंगे उसे भी हम बट सब्सक्राइट और गार्लिक की कोटिंग हो चुकी है अब हमारी नेक्स टेप है चीज की कोटिंग अब हम इस पर चीज फेड कर लेंगे यहाँ मैंने मोजरेला चीज लिया है आप चाहे तो प्रोसेश चीज का भी इस्तेमाल कर सकते हैं आप इसे मिक्स भी कर सकते हैं आधा प्रोसेश और आधा मोजरेला चीज भी आप यूज कर सकते हैं यह देखिए अब हमने हमारे सभी ब्रेड के शेप्स पे चीज की कोटिंग कर ली है इस प्रकार हमने चीज प्रेड कर लिया है अब बारी आती है इसे सेखने की तो के लिए हम पैन को मेटर की थोड़ी से कोटिंग कर लेंगे पैन में मैंने बटर डाल के टीशू से इसे पोंच लिया है अब हम इसमें हमारे ब्रेट रख देंगे एक बात का ध्यान रखिए गैस की फ्लेम आपको लो रखनी है अगर आप हाई फ्लेम पे इसे टोस्ट करते हो तो ब्रेट निचे से जल जाएगा और चीज भी अच्छी तरह से मेल्ट नहीं हो पाएगा एकदम लो फ्लेम पे हमें इसे टोस्ट करना है इसमें देर से दो मिनिट लग जाता है तो दो मिनिट के लिए हम इस पे ढकन रख देंगे गैस को एकदम लो फ्लेम पे हमने कर दिया है ये देखें दो मिनिट बाद हमारा चीज कितना बड़िया मेल्ट हो चुका है और ब्रेड भी नीचे से नहीं जला है मैं आपको दिखा देती हूँ ये देखें नीचे वाली साइट बहुत ही क्रिस्पी बनी है और बिल्कुल भी ये नहीं जली है चीज भी अच्छी तरह समेल्ट हो चुका है तो इस प्रकार हम हमारे सभी ब्रेड्स को सेंक लेते है अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेते है और ये देखें शेप्स कितने बढ़ यादीक रहे है बच्छों को तो ये बहुत ही मज़ेदार लगेंगे बच्छों को इसे खाने में बहुत ही मजा आने वाला है इस प्रकार हमारा चीज गार्लिक ब्रेड तैयार हो चुका है अब हम इसे गर्मा गर्म सर्व कल देते है तो ये जो स्कुएर शेप्त का इसे थोड़ा सा और अट्रेक्टिव बनाने के लिए हम इसे बीच में से कट कर लेते हैं हम इसे ट्राइंगल शेप में कट कर लेंगे ताकि बच्चों को इसे खाने में आसानी हो दिखने में भी यह अच्छा दिखे यह देखे चीज के लिए और कितनी बढ़िया आई है हमारी आज की रेसिपी कैसे लगी कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमें जरूर बताइए और प्लीज मेरे जानल को लाइक किजिए शेयर किजिए सब्सक्राइब किजिए हमारी आज की रेसिपी देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद फिर मिलते हैं एक हिल्दी स्टे हिल्दी